vector field f equal to ax plus y plus a i hat plus j hat minus x plus y k hat where a is a constant if curl f with the dot product vector f equal to 0 then the value of a is तो यहाँ पर एक हमें vector field f दिया गया है जिसको हम vector bar या vector f से दिखा रखा है तो vector f equal to ax plus y plus a i hat plus j hat minus x plus y k hat यह एक हमें vector field given है और साथे साथ हमें condition दे रखा है वो condition है vector f और dot product with curl f equal to 0 यानि के vector f dot product with curl f equal to 0 तो हमें यहाँ पर बताना है a equal to क्या है तो यहाँ पर सबसे पहले तो curl f के बात करें तो curl f क्या होता है नैबला with cross product vector field f और जो हम नैबला की बात कर रहे हैं नैबला क्या होता है यह होता है पार्सियल अपाउन पार्सियल x यानि की sometimes इसको हम डो भी call करते हैं तो यह i cap plus j cap plus k cap इस तरह से हम इसको नैबला को लिख सकते हैं और जब हम इसका f के साथ क्रोस प्रोडेक्ट लेंगे तो क्रोस प्रोडेक्ट निकालने का जो हमारा method है वो वही simple होता है कि हम determinant calculate करते हैं i cap j cap और k cap इस तरह से लिखेंगे फिर नैबला को लिखेंगे partial with respect to x partial with respect to y और partial with respect to z और फिर f के constituent लिखेंगे हम जो f के constituent है a x plus y plus a और j के correspond 1 है और k के correspond जे के correspond 1 और k के correspond x plus y इस तरह से हमने इसको लिखा और अब हम इसका determinant calculate करेंगे तो मैं इसको first row के respect में इसको expand कर रहा हूं तो i hat अब क्या हो जाएगा first और first column को हम छोड़ देंगे तो यह मिलेगा इसके साथ करेंगे तो y के साथ करेंगे तो इसका इसके साथ यानि के minus one और फिर इसका इसके साथ करेंगे z के respect में तो यह 0 हो जाएगा तो यह भी हमारा यहीं parent हो गया फिर k के respect में करेंगे तो यह और यह तो मैं थोड़ा color change कर देता हूं तो इसका इसके साथ करेंगे तो one के 1 के साथ करेंगे पार्स्यल, तो constant है, वो 0 हो जाएगा, minus इसका इसके साथ करेंगे, तो यह हो जाएगा, minus 1, तो यहा से हमें क्या मिलेगा, minus i hat, plus j hat, और minus k hat, यानि कि जो curl F है, क्योंकि curl F आपको जो मिलता है, curl F, वो एक vector quantity मिलता है, तो यह आपको मिला, i hat plus j hat minus k hat, इस तरह से मिलते हैं, और curl हमेशा, आप जो curl निकालते हैं, always find vector quantity, curl हमेशा vector quantity का find करते हैं, और curl find out करने के बाद जो result आता है, यानि कि curl के सी vector quantity का find out कर लेते हैं, तो वो भी एक vector ही होता है, अब हमें जो condition दे रखी थी, हम उस condition को use कर लेते हैं, vector f और dot product of curl f equal to 0, यह हमें दे रेखा था, यानि कि dot product लेना है हमें, किस-किस का, f का, तो f जो हमारा था, f को मैं एक बार फिर से rewrite कर लेता हूं, उसके constituents क्या थे, ax plus y plus a i hat और यह था plus j hat minus x plus y k hat, यह था हमारे पास, और जो curl f है, curl f जो vector quantity i है, उसके constituents है, with respect to i plus j, और minus k, अब हमें इन दोनों का dot product निकालना है, dot product, तो dot product में क्या करते हैं, i का i के साथ, j का j के साथ, k का k के साथ, तो इसका, इसके साथ करेंगे, तो same वही आ जाएगा, तो यह हमें मिलेगा, मैं इसको यहां से लिखता हूं, यह मिलेगा मुझे को ax plus a plus y, यानि कि, जो f का first part था, उसको हमने same लिखा, और क्योंकि negative है, तो इसके outside मैं negative use कर लेता हूं, और फिर j का j के साथ करेंगे, तो यह one हो जाएगा, और k का k के साथ करेंगे, तो यह plus हो जाएगा, तो यह हमको मिलेगा, x plus y, तो यह हमें dot product मिल गया है, और dot product किसके equal था, वो 0 के equal था, तो हमने इसको 0 के equal रख दिया है, तो अब सिर्फ हमें इस equation को solve करना है, तो हमारा जो equation आया है, उसको मैं एक बार rewrite कर लिता हूं, ताकि लिखने और समझने में कोई problem ना हो, तो यह हमें मिला है, negative of ax plus a plus y, और plus 1 minus, plus 1 minus, x plus y, यह हमें मिला, एक बार मैं चेक कर लिता हूं, इस और k के respect में जो मिला है, वो minus minus plus, यह plus रहेगा, तो यह मेरे से mistake हो गया था, तो यह equal to हमें मिला, 0 के, अब हमें तो क्योंकि a का value find out करना है, तो हम इसको क्या करते हैं, x के y के जितने भी part, मतलब like terms को एक जगा collect कर लेते हैं, तो यह है minus का ax plus x, और हमारे पास फिर बचता है minus a, और y के collect करते हैं, तो मिलता है y और minus y equal to 0, तो यह तो cancel out हो जाते हैं y के terms, अब यहाँ पर बचता है minus a, और तो यहाँ के first two terms से, मैं common ले लेता हूं x, तो यह x अगर मैं common ले लेता हूं, तो यह बचता है मुझे, one minus a, और यहाँ पर अगर मैं minus a इसको ऐसे ही लिख देता हूं, तो यह ऐसे ही, और equal to 0, one इसमें रह गया है, यह one हमने कहीं use नहीं किया, तो यह हो गया, x, a, यह one और रहेगा, तो यहाँ पर मैं one भी लिख लेता हूं, तो अब क्या है, मैं यहाँ से minus outside common ले लेता हूं, तो यह हो जाएगा, one minus a, और यह भी था, x, one minus a, equal to 0, तो आप देख सकते हैं, कि यह दोनों bracket जो है, वो same है, यानि कि उनको अब हम common ले सकते हैं, तो one minus a हमारा common आ गया, तो common के बाद क्या बसता है, x minus one equal to 0, अब इन दो bracket का, किन दो bracket का, one minus a, और x minus one equal to 0 है, अगर किन दो brackets का product 0 है, तो इसका क्या मतलब होगा, क्या तो यह 0 होगा, या यह 0 होगा, तो अगर x minus one equal to 0 हो जाता है, तो x equal to one आ जाता है, और one minus equal to 0 आ जाता है, तो equal to one आ जाता है, तो हमसे X क्या होगा ये तो हमसे पूछा नहीं था हमसे तो सिर्फ ये पूछा था कि A क्या होगा तो यहाँ पर A का जो value है वो हमें 1 मिल गया है तो X के बारे में क्योंकि हमसे पूछा नहीं था तो हम इसके बारे में बताएंगे भी नहीं हमारा x क्या हो सकता है तो यहाँ पर जो इसकी key है वो option c होगा तो इसका right choice option c हो गया